Chanakya IAS academy current affairs में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक के बारे में। भ्रष्टाचार के मामले में भारत की स्थिति में 2022 की तुलना में 2023 में मामूली बदलाव हुआ है। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के एक रिपोर्ट के अनुसार 2023 के भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक में भारत 180 देशों में तिरानवे स्थान पर रहा है। इस दौरान भारत के समग्र स्कोर में बहुत हद तक कोई बदलाव नहीं हुआ है, लेकिन देश की रैंकिंग आठ स्थान नीचे खिसक गई है। इस रैंकिंग में एक नंबर पर रहने वाले देश में कम भ्रष्टाचार और 180वें नंबर पर रहने वाले देश में सबसे ज्यादा भ्रष्टाचार है। रिपोर्ट की अगर बात करें तो रिपोर्ट के अनुसार चीन छिहत्तरवें और पाकिस्तान 133वें नंबर पर है। वहीं डेनमार्क पहले स्थान पर है और यहाँ पर सबसे कम भ्रष्टाचार भी है, जबकि सोमालिया 180वें स्थान पर है, यहाँ सबसे ज्यादा करप्शन है। इस इंडेक्स के लिए ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के एक्सपर्ट हर देश के पब्लिक सेक्टर में भ्रष्टाचार का आंकलन करते हैं। इस सूचकांक में विशेषज्ञों और व्यापारिक लोगों की धारणा के आधार पर सार्वजनिक क्षेत्र के भ्रष्टाचार के कथित स्तरों को ध्यान में रखकर 180 देशों और क्षेत्रों की रैंकिंग की जाती है। इसके बाद हर देश को 0 से 100 के बीच स्कोर दिया जाता है। जिस देश में जितना ज्यादा भ्रष्टाचार उसे उतना कम स्कोर दिया जाता है। इसी आधार पर इंडेक्स में रैंकिंग निर्धारित होती है। जारी की गई 2023 की रिपोर्ट में भारत का स्कोर 39 है। 2022 में स्कोर 40 था। सिर्फ एक नंबर के कम होने से भारत 8 पायदान खिसक गया है। अब हम बात करेंगे भारत में भ्रष्टाचार के बारे में। 2005 से लेकर 2013 तक और उसके बाद 2014 से वर्तमान सरकार की अगर तुलना की जाए तो स्थिति में कोई खास सुधार नहीं है। 2006 और 7 में करप्शन के मामले में जरूर रैंकिंग सुधरी है। उस दौरान भारत 70वें और 72वें स्थान पर था। 2013 में भारत 94वें स्थान पर लुढ़क गया। वहीं सबसे अच्छी स्थिति 2015 में रही, तब भारत वर्ल्ड रैंकिंग में 76वें स्थान पर पहुंच गया था। एशिया के देशों में भ्रष्टाचार की स्थिति का अगर आंकलन करें तो एशिया के देशों में पिछले पाँच सालों में सीपीआई स्कोर 45 के आसपास बना हुआ है। बहुत कम देशों में भी भ्रष्टाचार में कमी आई है। एशिया के अधिकतर देशों में धीरे-धीरे भ्रष्टाचार बढ़ा है। भारत समेत एशिया के इकहत्तर देशों का स्कोर यहाँ के औसत स्कोर 45 से नीचे है। रिपोर्ट में दावा किया गया है कि इन देशों के नेताओं ने भ्रष्टाचार के मुद्दों को गंभीरता से नहीं लिया है।
साथ ही इन देशों में स्वतंत्र प्रेस पर भी हमले हुए हैं। इससे भ्रष्टाचार के मामलों में बढ़ोतरी हुई है। रिपोर्ट में बताया गया है कि चीन ने पिछले दशक में भ्रष्टाचार में लिप्त 3.7 मिलियन सरकारी अधिकारियों को सजा सुनाई है। इसकी चर्चा दुनिया भर में भी हुई है, लेकिन चीन ने अपने संस्थानों में भ्रष्टाचार कम करने के लिए सख्त कदम नहीं उठाए हैं। इससे उनकी नीतियों पर संदेह पैदा होता है। रिपोर्ट में ये भी बताया गया है कि पाकिस्तान और श्रीलंका में कर्ज का बोझ और राजनीतिक अस्थिरता है। हालांकि इन देशों में न्यायपालिका के मजबूत होने के कारण भ्रष्टाचार पर कुछ हद तक लगाम लगी है। वहीं बांग्लादेश लीस्ट डेवलप्ड देशों के स्टेटस से उभर कर सामने आया है। यहाँ आर्थिक विकास हुआ है और गरीबी में कमी आई है। इसके साथ ही आज का ये विषय यहीं पर समाप्त होता है। हम फिर मिलेंगे एक नए विषय के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.